लॉ का अप्लीकेशन यहाँ पे सीख रहे हैं हम लोग। इसमें दो न्यूमेरिकल के हेल्प से हम लोग सीखेंगे कि न्यूटन लॉ कैसे अप्लाई किया जाता है। तो फर्स्ट न्यूमेरिकल में है, यहाँ पे एक पुल्ली के थ्रू रोप पास किया गया है और मंकी 12 केजी का मंकी इस रोप को पकड़कर हैंग कर रहा है और इधर बनाना इधर है 16 केजी के और ये मंकी इस बनाना को ऊपर की तरफ उठाना चाह रहा है, एक्सेलरेट या मूव कराना चाह रहा है। ये जस्ट अगर इस रस्सी को पकड़ कर खड़ा रहेगा तब तो ये मूव नहीं कर पाएगा क्योंकि इसका 16 केजी मास है, इसलिए इस पर ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन नीचे की तरफ 16 into G, M G force अगर करें हम तो 16 एम और जी इक्वल टू 10, तो M into G 160 newton downward force लग रहा है। और ये मंकी के ऊपर ओनली 120 फोर्स लगेगा डाउनवर्ड क्योंकि 12 केजी का मास है, तो M G equal to twelve into ten one twenty आ रहा है। तो ये 160 वेट को ऐसे ऊपर लिफ्ट नहीं कर पाएगा इसका खुद का वेट। तो ये पूछ रहा है कि इस मंकी को इस रोप पे कितना फोर्स लगाना पड़ेगा या कितना टेंशन फोर्स या कितना एक्सेलरेट करना पड़ेगा, इसको ऊपर की तरफ चढ़ाई करना पड़ेगा, मूव करना पड़ेगा, तब जाकर ये 160 केजी का ये ऊपर की तरफ मूव कर पाएगा ये सब सिस्टम। तो वही पूछ रहा है कि कितना एक्सेलरेशन से ये ऊपर मूव करेगा ताकि ये ऊपर लिफ्ट कर जाए ऊपर की तरफ, राइट। आइए स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना इसको। तो अगर इसको 16 केजी के मास को ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है तो अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स 160 से थोड़ा ज़्यादा होना पड़ेगा या जस्ट ऊपर उठाने के लिए 160 होना पड़ेगा क्योंकि 160 इस पर डाउनवर्ड लग रहा है। तो अपवर्ड डायरेक्शन में मिनिमम फोर्स 160 चाहिए। तो वंस इसको चूँकि क्वेश्चन में बोला है कि ऊपर उठाना है इसलिए इस टेंशन को मैं 160 ले लेता हूँ। तो ये रस्सी जहाँ तक जाएगा वहाँ तक टेंशन 160 हो जाएगा यहाँ तक। तो इस मंकी के ऊपर भी टेंशन कितना फोर्स लगने लगेगा, रस्सी कितना पुल करेगा इस मंकी को 160 फोर्स से ऊपर की तरफ। अगर मैं इस मंकी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊँ तो इस पर अर्थ नीचे की तरफ ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन फोर्स लगाएगी 120 और चूँकि इसको ऊपर उठाने के लिए 160 टेंशन चाहिए तो किसी भी तरह 160 न्यूटन रस्सी में टेंशन लाना पड़ेगा। इसके लिए मंकी को क्या करना पड़ेगा, तो मंकी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाइए। इसके ऊपर 160 फोर्स लग गया, रस्सी ने लगाया क्योंकि मंकी रस्सी को पुल करेगा नीचे की तरफ, तो every action has equal and opposite reaction, तो रस्सी भी इस मंकी को ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगा। तो मंकी ने लगाया रस्सी पे नीचे की तरफ और रस्सी ने लगाया मंकी पे ऊपर की तरफ, तो ऊपर की तरफ 160 और इस मंकी पे नीचे की तरफ फोर्स लगा 120, तो ये नेट फोर्स हो गया, upward force minus downward force, और नेट फोर्स इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। इसका मास है 12 और एक्सेलरेशन मुझे फाइंड आउट करना है इस क्वेश्चन में कि कितने एक्सेलरेशन से ये ऊपर मूव करेगा रस्सी के ऊपर। तो 160 माइनस 120 होता है 40 और ये 12 इधर आकर मैंने डिवाइड कर दिया तो 40 बाई थ्री, तो एक्सेलरेशन आ गया यहाँ पे 40 को डिवाइड कर देते हैं 20 और 12 को डिवाइड किए 2 से तो 6, और फिर टेन लिख दिए ट्वेंटी को और इसको थ्री, तो टेन बाई थ्री आया। तो ये monkey ten by three acceleration से ऊपर ऐसे चढ़ाई करेगा तब जाकर इस रस्सी में टेंशन वन सिक्सटी आ जाएगा और ये केला यहाँ जो भी केले हैं यहाँ पे ये ऊपर उठने लगेंगे, राइट। तो इसका आंसर हो गया इस मंकी को इतने एक्सेलरेशन से रस्सी के ऊपर चढ़ाई करना पड़ेगा, ऊपर की तरफ चढ़ना पड़ेगा उसको ten by three metre per second square से। सेकेंड न्यूमेरिकल है, यहाँ पे एक मैन है जिसको बकेट, यहाँ बकेट से पानी ऊपर की तरफ खींचना है। बकेट ट्वेंटी फाइव के जी का है, ट्वेंटी फाइव किलोग्राम, राइट। तो और जहाँ पे ये खड़ा है जिस प्लेटफॉर्म पे, वो प्लेटफॉर्म 700 न्यूटन फोर्स ही सस्टेन कर सकता है। मतलब अगर ये मैन इस पे 700 से ज़्यादा फोर्स लगा दिया इस फ्लोर के ऊपर जहाँ ये खड़ा है, तो ये ब्रेक कर जाएगा ये प्लेटफॉर्म, राइट, जहाँ पे ये खड़ा है वो। तो इसके पास दो सिचुएशन है, ये एक पुल्ली के हेल्प से ऐसे बकेट को खींचेगा ऊपर की तरफ कि डायरेक्टली ऐसे 25 केजी के बकेट को डायरेक्टली खींचेगा। कौन सा प्रोसेस इसे फॉलो करना चाहिए? तो दोनों प्रोसेस में देखते हैं। वो ऐसा प्रोसेस फॉलो करेगा कि ये ग्राउंड पे फोर्स 700 को एक्सीड नहीं करना चाहिए, वो फोर्स 700 से कम लगना चाहिए। तो अगर डायरेक्ट ये पुल करता है तो देखिए डायरेक्ट पुल करने के लिए क्या होगा, ये 25 केजी का बकेट है, इसमें पानी भरा हुआ है, उसका कुल मिला के मास बकेट प्लस पानी का मिलाकर 25 केजी है। तो इस पर ग्रेविटी नीचे फोर्स लगाएगी एम जी, मास है 25 और जी 9.8, दोनों को मल्टीप्लाई करने पे आता है 245। तो इस पर 245 नीचे लगा, तो इसको ऊपर की तरफ भी, इसको ऊपर खींचने के लिए 245 फोर्स लगाना पड़ेगा। एक्चुअली 245 से थोड़ा सा ज़्यादा लगाना पड़ेगा, 245.00001 भी लगा देगा तो चलेगा। तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए उसको 245 ले लेते हैं। तो ऊपर की तरफ 245 इसने फोर्स लगा दिया रस्सी के ऊपर, तो ये रस्सी जहाँ तक जाएगा इसमें टेंशन हो जाएगा 245 का। अब इस मैन के लिए मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊँ तो चूँकि रस्सी को मैन ऊपर की तरफ खींच रहा है इसलिए रस्सी मैन को नीचे की तरफ खींचेगा, क्योंकि every action has equal and opposite reaction. तो ये रस्सी मैन को नीचे की तरफ ऐसे पुल कर रहा है टी टेंशन से, और वो 245 है, 245। इसके अलावा और इस मैन पे क्या फोर्स लग रहा है, ये ग्राउंड इस मैन को ऊपर की तरफ नॉर्मल रिएक्शन देगा। जितना ये मैन ग्राउंड को नीचे की तरफ फोर्स लगाएगा, ये ग्राउंड भी मैन को ऊपर की तरफ रिएक्शन उसका देगा, एन उसको मैंने लिखा। फिर ये 50 केजी का मैन है तो इसको अर्थ भी एम जी फोर्स लगाएगी, तो 50 into nine point eight equal to four ninety. तो मैन के ऊपर डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक तो 490 फोर्स लग गया ग्रेविटेशनल फोर्स, दूसरा ये रस्सी उसको नीचे की तरफ फोर्स लगा दिया 245, और अपवर्ड डायरेक्शन में एक ही फोर्स लगा एन, जो कि ये सरफेस लगाया जहाँ पे ये खड़ा है।
तो total downward force is 490 plus T और अपवर्ड फोर्स इज़ एन. तो ये मैन को रेस्ट में रहना है, इसलिए total upward force equal to total downward force. और इस रस्सी में टेंशन कितना आया था? 245। तो T equal to 245 मैंने जैसे ही रखा तो 245 प्लस 490 735 आ गया। जबकि ये जहाँ पे खड़ा है ये प्लेटफॉर्म ओनली 700 ही सस्टेन कर सकता है, जबकि यहाँ पे फोर्स कितना आ जा रहा है 735, यानी यहाँ पे ये इस बकेट को ऊपर की तरफ पुल नहीं कर पाएगा। करने की कोशिश करेगा तो ये ब्रेक कर जाएगा ये सरफेस। अब दूसरे केस में देखते हैं कर पाएगा कि नहीं। अब ये पुल्ली के हेल्प से ऐसे रस्सी ऐसे ले आया, फिर से यहाँ इस बकेट को नीचे 245 न्यूटन फोर्स अर्थ पुल करेगा, इसको, इसका वेट लगेगा 245, तो इस रस्सी में टेंशन हो गया 245। लेकिन अब मैन का जब फ्री बॉडी डायग्राम बनाया जाएगा तो ये पुल्ली से घूम कर आने के चलते टेंशन फोर्स का डायरेक्शन ऊपर की तरफ हो गया और नॉर्मल रिएक्शन जो ग्राउंड मैन पे लगाया था वो ऊपर है ही, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में सिर्फ इसका वेट आया, इस मैन का वेट आया एम जी, मास था 50 और जी 9.8 which is equal to 490। तो ये चूँकि रेस्ट में है इसलिए total downward force equal to total upward force. Downward direction में 490, तो ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में 490, अपवर्ड डायरेक्शन में टी रस्सी मैन को ऊपर की तरफ खींचेगा, क्योंकि मैन रस्सी को नीचे खींच रहा है इसलिए रस्सी मैन को ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगा, तो टी अपवर्ड और ये एन भी अपवर्ड आया, ग्राउंड भी मैन के ऊपर फोर्स लगाएगा, तो T plus N in upward direction and 490 in downward direction. तो since this man is at rest so total upward force equal to total downward force, तो दोनों को मैं इक्वेट कर दिया। अब T equal to 245 यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर लेंगे क्योंकि इस रस्सी में टेंशन कितना है 245। इसको फिर ये T इस तरफ आगे सब्ट्रैक्ट हो गया इस बार, तो normal reaction only four ninety minus two forty five which is equal to two forty five आया, जबकि ये सरफेस तो 700 तक सस्टेन कर सकता था, इसलिए ये प्रोसेस फॉलो करेगा ये इस बकेट को ऊपर की तरफ पुल करने में, इससे ये सरफेस ब्रेक नहीं करेगा क्योंकि 700 मैक्सिमम सस्टेन कर सकता है ये फोर्स को, और इस केस में ओनली 245 लग रहा है। तो इस तरह से हम लोग न्यूटन लॉ का एप्लीकेशन पे बेस्ड न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं।